Manipal medical college, KMC Manipal और KMC Mangalore और साथ ही साथ में टाटा जमशेदपुर, टाटा Manipal का जो कॉलेज है जमशेदपुर में, इन तीनों ही कॉलेज में 2024 का जो फीस स्ट्रक्चर है उसको रिवाइज किया गया है। फीस में बढ़ोतरी हुई है, cut off क्या जाता है इन तीनों ही कॉलेजेस का, और तीनों ही कॉलेज में 2024 में क्योंकि डीम्ड का कॉलेज है और one of the top best medical college में गिना जाता है Manipal, जो कि KMC Manipal का कैंपस है। गवर्नमेंट में बड़े आराम से ऐसे स्टूडेंट्स का एडमिशन हो जाए, 620, 640, 650, इवन 670 से ऊपर तक के भी कैंडिडेट जो है वो KMC Manipal को प्रेफर करते हैं just because of quality of education, जिसकी वजह से टॉप रैंकर्स भी जाते हैं हर साल KMC Manipal में। अब Manipal प्लस मैंगलोर का जो कैंपस है और टाटा Manipal जो कि जमशेदपुर का कैंपस है, इन तीनों ही कॉलेज में क्या फीस इस बार रिवाइज हुई है, कितनी बढ़ोतरी हुई है और इन तीनों ही डीम्ड कॉलेज में कट ऑफ ट्रेंड क्या रहता है डिफरेंट ईयर्स का, वो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। 2024 में क्या एक्सपेक्टेड cut off है वो भी हम आपको बताएंगे। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं NEET 2024 के एग्जामिनेशन प्लस काउंसलिंग को लेकर वो अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहे। Medica Wing की ओर से मैं हूं अमित, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने most favourite NEET informative channel Medica Wing में। गाइस, बात हो रही है KMC Manipal की। KMC Manipal का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर जब आप विजिट करेंगे तो यहाँ पर एक टैब जो है वो दिया गया है 2024 general category course fee, 2024 foreign NRI category course fee, ठीक है, ये अपडेट किया गया है। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको फीस स्ट्रक्चर मिलेगा। 2023 में क्या फीस स्ट्रक्चर था और 2024 में कितनी बढ़ोतरी हुई है, सबसे पहले उसकी बात कर लेते हैं। 2023 का आप यहां पर देख रहे हैं, ये 2023 का फीस स्ट्रक्चर है। Bachelor of medicine and bachelor of surgery MBBS के लिए 5.5 ईयर का कोर्स ड्यूरेशन, यहां पर चार इंस्टॉलमेंट में फीस ली जाती है, राइट, चाहे वो KMC Manipal का कैंपस हो चाहे वो मैंगलोर का हो। टाटा Manipal में साढ़े चार साल का जो है इंस्टॉलमेंट लिया जाता है। खैर, यहां पर अगर हम देखेंगे तो टोटल जो फीस 2023 में थी, अगर आप देखें तो फर्स्ट ईयर जो आपका ट्यूशन फी मिला के वो होता था सत्रह लाख अस्सी हजार और जो टोटल इंस्टॉलमेंट होती थी आपका ट्यूशन फीस का, इसमें हॉस्टल इंक्लूड नहीं है, ये था सत्तर लाख अट्ठासी हजार रुपए, राइट। लेकिन 2024 में इस फीस को रिवाइज किया गया है। अब रिवाइज कितना किया गया है 2024 में, जरा उसको देख लीजिए। ये है 2024 का जो फी स्ट्रक्चर है उसका ब्रोशर, और यहाँ पर बैचलर ऑफ मेडिसिन MBBS का जो कोर्स है आप देख रहे हैं सबसे ऊपर अंडर ग्रेजुएट में KMC Manipal का कैंपस, टाटा Manipal का भी इसमें बताया गया है। सेम फीस जो Manipal में है वही मैंगलोर के कैंपस में भी है, राइट। सो यहाँ पर जो ट्यूशन फीस है फर्स्ट ईयर में अगर आप देखेंगे तो कॉशन डिपॉजिट दस हजार, इंस्टॉलमेंट जो है ट्यूशन फीस का वो बारह लाख नौ हजार और अदर फीस जो है वो सात लाख अड़तीस हजार। इन दोनों ही जो कॉलम है, इन दोनों ही फीस में इस बार इंक्रीमेंट किया गया और ये टोटल हो जा रहा है उन्नीस लाख सत्तावन हजार हॉस्टल छोड़ के, राइट। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो टोटल फीस जो पिछली बार सत्तर लाख अस्सी हजार था वो टोटल इस बार पड़ रहा है सतहत्तर लाख अंठानवे हजार, मतलब अठहत्तर लाख रुपए टोटल MBBS के कोर्स का KMC Manipal और केएमसी मैंगलोर के कैंपस का। अब हम ये देखें कि जो टाटा Manipal का कैंपस है वहां पर क्या रहेगा फीस स्ट्रक्चर। अगर आप उसकी बात करें तो फिर आपको यहां पर इसी ब्रोशर में टाटा के बारे में दिया गया है और टाटा के बारे में अगर आप देखेंगे तो ये टाटा के कैंपस का कंप्लीट डिटेल है। Manipal Tata medical college Jamshedpur MBBS, ठीक है। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये जो फीस स्ट्रक्चर है सत्रह लाख अस्सी हजार MBBS के लिए और टोटल सत्तर लाख नब्बे हजार ये टाटा Manipal कैंपस का है। लेकिन टाटा Manipal में जो सीट है फिफ्टी परसेंट सीट वो वहां के स्टेट के स्टूडेंट के लिए रिजर्व है और ऐसे में ये जो फीस है इस फीस में फिफ्टी परसेंट जो है वो स्कॉलरशिप जो मिलती है स्टूडेंट्स को वो EWS, OBC, SC, ST candidate के लिए और जनरल कैंडिडेट जो है उनको पच्चीस परसेंट का स्कॉलरशिप मिलता है। सो पच्चीस परसेंट की स्कॉलरशिप की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो फीस टाटा Manipal में जनरल कैटेगरी के झारखंड के स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए लगेगी वो इससे अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी लैक्स कम होगा और जो एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, उनके जो फीस होगी उनका कम से कम चालीस लाख यहाँ से इस फीस से कम होगा, राइट। लेकिन वहां पर भी मेरिट हाई जाती है। अब हम बात करें कि जो ये कॉलेज है इनमें, क्योंकि ये डीम्ड का कॉलेज है और डीम्ड कॉलेज में जो काउंसलिंग होती है वो एमसीसी के थ्रू होती है, हंड्रेड परसेंट सीट का अलॉटमेंट वो एमसीसी के थ्रू होता है। एनआरआई का कोटा KMC Manipal में है, केएमसी मैंगलोर में है, लेकिन जो टाटा जमशेदपुर का कैंपस है वहां पर एनआरआई का कोटा नहीं है, राइट। सो इन दो कॉलेज में एनआरआई की फीस अलग है। एनआरआई की फीस जो है वो forty nine thousand US dollar per year के हिसाब से जाती है, यानी टोटल देखेंगे तो दो लाख यूएस डॉलर इन दोनों ही कैंपस के लिए कंप्लीट MBBS Course के लिए है। टाटा Manipal का जो कैंपस है वहां पर एनआरआई कोटा नहीं है, करेक्ट। सो अभी हम बात करेंगे कि जो cut off जाता है इन कॉलेज में, क्योंकि डीम्ड कॉलेज है, किसी भी तरीका कोई रिजर्वेशन दोनों ही कॉलेज में नहीं होता। जो टाटा Manipal का कैंपस है वहां पर रिजर्वेशन लागू होता है, लेकिन वो सिर्फ स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए है। बाहर के स्टूडेंट्स के लिए जो 50% सीट है वहां पर ऑल इंडिया कोटा के थ्रू अलॉटमेंट होता है और वहां पर कोई भी रिजर्वेशन लागू नहीं होता, कोई भी कैंडिडेट क्यों ना हो वो जनरल ट्रीट किया जाता है, राइट। सो ऐसे में अगर हम cut off देखें कि इन तीनों ही कॉलेज में क्या cut off था 2023 और 2022 में, then guys here is the complete detail. College का नाम Kasturba Medical College Mangalore, सबसे पहले मैंगलोर का दिया गया है और उसके बाद जो Manipal का कैंपस है उसको दिया गया है, राइट। सो मैंगलोर का सबसे पहले अगर हम देखें 2023 और 2022 में।
2022 में ये मिनिमम एडमिशन हुआ था 529 पर, जबकि 2023 में मैंगलोर का जो कैंपस है वहां पर मिनिमम एडमिशन 540 मार्क्स पर हुआ था, रैंक यहां पर मेंशन है, ठीक। इसी तरीके से अगर आप जो Manipal का कैंपस है, Kasturba Medical College Manipal का, उसमें अगर आप देखेंगे 2023 और 22 में, तो 2022 में जो मिनिमम एडमिशन KMC Manipal में हुआ था that is आपका हुआ था 553 मार्क्स पर, लेकिन वहीं पर 2023 में मिनिमम एडमिशन जो है वो हुआ था 567 मार्क्स पर, जो कि राउंड वन में सबसे कम था। सेकेंड राउंड और उसके बाद जो थर्ड राउंड है वहां पर cut off बहुत ऊपर चली गई थी, 605 यहाँ पर मेंशन है, फोर्थ राउंड में 608 हो गया था Manipal का, राइट। और उसी तरह अगर आप टाटा Manipal की बात करेंगे, टाटा Manipal में 2022 में सबसे कम मार्क्स जो रिक्वायर्ड था that is 459, rank यहां पर थी 1,18,369। लेकिन 2023 में जो व्हाइट बैकग्राउंड में है ये 2023 का है, राइट। और इधर अगर आप देखेंगे तो ये जो ईयर है वो मेंशन है। तो यहां पर अगर टाटा Manipal की बात करेंगे तो मिनिमम एडमिशन 507 नंबर पे हुआ था, जो कि 2023 में था। सो मार्क्स का डिफरेंस इसलिए आया क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज्यादा थे। 2024 में number of candidate no doubt की 2023 से भी ज्यादा होंगे। ऐसे में नंबर ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाई बहुत ज्यादा करेंगे, बच्चों के मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे। 600 के ऊपर या फिर 500 के ऊपर जो रेशियो था नंबर ऑफ कैंडिडेट का 2023 में, सेम वही रहने वाला, उसी के आसपास ही रहेगा 2024 में। सो, अगर आप सेफ मार्क्स मान के चलते हैं कि सेफ मिनिमम कितने मार्क्स में आपका एडमिशन होगा, then guys 2023 के जो मार्क्स है वो डिफरेंट कॉलेज वाइज अगर वो आप लेके चलेंगे तो वो आपके लिए सेफ रहेगा। Manipal जो का जो कैंपस है वहां पर अगर आप मान के चले कि मिनिमम कितना आपको रखना पड़ सकता है, then अगर आप 567, ठीक है, यानी 570 प्लस अगर आप रखेंगे तो वो आपके लिए सेफ रहेगा। अगर आप मैंगलोर कैंपस की बात करते हैं तो 545 अगर आप रख के चलते हैं तो वो बहुत सेफ होने वाला है 2024 के एग्जामिनेशन। वहीं पर टाटा Manipal में 510 नंबर प्लस अगर आप लेके चलते हैं तो फिर वो आपके लिए ज्यादा सेफ रहेगा MBBS की सीट के लिए। अब हम यहाँ पर बात करें कि किसी भी पर्टिकुलर कॉलेज में, इन तीनों ही कॉलेज के अलावा बाकी के जितने भी कॉलेजेस हैं इनमें अगर ये देखना चाहते हैं कि भाई यहाँ का cut off आपको कैसे देखने को मिले, आपको विजिट करना है www.medicawing.com official जो हमारा वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। यहाँ पर जब आप विजिट करेंगे आपको नीट प्रेडिक्टर का एक टैब मिलेगा और इस प्रेडिक्टर में जो cut off व्यूअर है, NEET UG cut off viewer, ये आपको एक्सेस करना है। इसके लिए आपको कुछ डिटेल्स देनी है, किस ईयर का आप देखना चाहते हैं। यहाँ पर ये जो form है मैं आपको एक cut off आपको दिखा देता हूँ। 2023 आपने सेलेक्ट किया, उसके बाद कोर्स आपने यहाँ पर ये डिफरेंट जो कोर्सेज हैं इन सभी का आप cut off देख सकते हैं। यहाँ पर आपने कोर्स सेलेक्ट किया सपोज MBBS, और MBBS में आप यहाँ पर जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं राइट उनका देखना चाहते हैं, और उसके बाद जो किस स्टेट में, तो सपोज अगर आप कर्नाटका चले जाते हैं, कर्नाटका में सपोज आप इसी का Manipal का देखना चाह रहे हैं, कर्नाटका में गए और उसके बाद आपको काउंसलिंग कोटा यहाँ पर सेलेक्ट करना है, राइट। यहाँ पर डिफरेंट डीम्ड पेड सीट, यहाँ पर डीम्ड पेड सीट आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर कॉलेज की लिस्ट आ जाएगी।
इन कॉलेज में आपको Kasturba medical college suppose Manipal university का आपको देखना है और उसके बाद कैटेगरी ओपन, क्योंकि यहाँ पर रिजर्वेशन लागू नहीं होता, ऑल इंडिया कोटा में ओपन आपको सेलेक्ट करना है, व्यू कट ऑफ पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे कंप्लीट डिटेल जो है वो कट ऑफ 2022 और 2023 की वो डाउनलोड होकर आज आएगी, इसमें आ जाएगी, जिसमें आपको राउंड वाइज मिल जाएगा कि भाई किस रैंक पर क्लोज हुआ था। ये जो रैंक है ये आपको पता चल जाएगा, राइट। आपके NEET के एग्जामिनेशन में जो रैंक आएगी, अगर वो रैंक इससे बेहतर होती है, राइट, नो डाउट कि आपको ये कॉलेज डेफिनेटली मिल जाएगा। तीन कॉलेज का सर्च आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं, उसके लिए आपको कोई भी सर्विस चार्ज नहीं देना। लेकिन उसके बाद अगर आप अनलिमिटेड एक्सेस चाहते हैं तो फिर मात्र 199, सिर्फ 199 में आप कंप्लीट एक्सेस ले सकते हैं 15 डेज के लिए। इसके साथ ही आप डिफरेंट कॉलेज प्रेडिक्टर का यूज कर सकते हैं, हमारा जो टूल है जिसमें कि आपको अपने मार्क्स पर रैंक पर कौन से कॉलेजेस मिलने की उम्मीद है वो आपको कंप्लीटली NEET प्रेडिक्टर बता देगा, जो कि अवेलेबल है Medica Wing के वेबसाइट में। आपका कोई क्वेश्चन होता है, कुछ पूछना चाहते हैं, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। स्क्रीन पर जो नंबर शो हो रहा है इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। Counseling Guidance अगर आपको NEET 2024 के एग्जामिनेशन के बाद काउंसलिंग में चाहिए देन आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। जो फॉर्म का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। Stay tuned with us. Next के वीडियो में बाकी के जो डीम्ड के कॉलेजेस हैं उनमें क्या फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है, कोई चेंजेस हुआ है या फिर नहीं हुआ है, कट ऑफ क्या था टॉप के मेडिकल कॉलेजेस में, उसके बारे में बताएंगे। आप Medica Wing के साथ बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहें। Thank you for watching Medica Wing, thanks a lot.